हेलो बच्चों, कैसे हो तुम लोग? Hopefully you all are doing well. स्वागत है आप सबका इस अमेजिंग एजुकेशनल प्लेटफॉर्म PW पे। मैं अस्थाना सर, आपका Botany टीचर। बेटा आज बात करेंगे कैम प्लांट के बारे में। इसके पहले हम लोगों ने बात की थी बेटा सी फोर और सी थ्री की, फोटो रेस्पिरेशन की, और आज हम लोग स्पेशली डिस्कस करेंगे कैम और what are the factors which are affecting the photosynthesis. ठीक है, before I start the real lecture let's have a recap. Last lecture में हम लोगों ने क्या किया था बेटा, उसके बारे में बात कर लेते हैं, फिर शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सो लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने बात की थी फोटो रेस्पिरेशन की, what is the photo respiration और फोटो रेस्पिरेशन में क्या होता है वो तुम देखने की कोशिश कर रहे थे। So this is the only process which occurs in the three cell organelle. It begins in the chloroplast में शुरू होके बेटा फिर जाती है पेरोक्सिसोम में और फाइनली माइटोकॉन्ड्रिया, फिर से ये माइटोकॉन्ड्रिया से जाएगी पेरोक्सिसोम में एंड then finally chloroplast में। So this process is also called as C two cycle. C two cycle क्यों बोलेंगे बेटा? क्योंकि first stable product is of two carbon, तो इसलिए इसको बोलेंगे सी टू साइकिल। इसको पीसीओ भी बोलते हैं, photosynthetic carbon oxidation. Basically respiration है तो ऑक्सीडेशन प्रोसेस होगी। ओटो वारबर्ग साइंटिस्ट का नाम था बेटा जिसने ढूंढा था, इसको वारबर्ग इफेक्ट भी बोलते हैं। ठीक, उसके बाद हम लोगों ने बात की थी सी फोर प्लांट की। अब देखो रुबिस्को की एक प्रॉब्लम थी। रुबिस्को की प्रॉब्लम क्या थी बेटा? प्रॉब्लम ये थी अगर लाइट इंटेंसिटी ज्यादा है, टेम्परेचर ज्यादा है और partial pressure of the oxygen ज्यादा, ये तीन कंडीशन अगर मिलती हैं तो what will happen, rubisco oxygenase की तरह बिहेव करने लगता है। ठीक, तो उससे क्या होता है, उससे फोटोसिंथेटिक एफिशिएंसी 25% कम हो जाती है क्योंकि वो फोटो रेस्पिरेशन करने लगता है। तो नेचर ने इसका उपाय खोजा, nature has found a way to prevent the photo respiration. तो नेचर ने क्या करना था, रुबिस्को को हाइड कर दो, rubisco should not expose to the these three condition. तो कोई भी चीज बेटा चेंजेस होते हैं ना, तुम बोलते हैं ना टाइम एंड स्पेस में होता है, तो यहाँ पे उन्होंने क्या किया कि स्पेस में चेंज कर दी, राइट। उन्होंने क्या किया कि रुबिस्को को छिपा दिया। रुबिस्को यहाँ पे दो तीन चीजें आई, जैसे क्रैंज एनाटॉमी आई, क्रायोजेनोटॉमी में क्या हुआ कि रुबिस्को को भेज दिया कहाँ पे, बंडल शीथ में, मीजोफिल से हटा के उसको कर दिया बंडल शीथ में। तो मीजोफिल का काम क्या रह गया बेटा, दो काम रह गए, एक लाइट रिएक्शन करना, दूसरा जो भी CO2 आता है उसको ले लेना। उसके लिए उन्होंने एक नया एंजाइम ढूंढा, उसका नाम था पेपकेस या पेप कार्बोक्सिलेस। तीसरी चीज जो यहाँ पे हुई बेटा, बंडल शीथ में सी थ्री साइकिल चलेगी। मैंने बोला था कोई भी photosynthesis without C three cycle नहीं हो सकती। C three is the only way to use carbon dioxide into the sugar. तो बाकी प्रोसेस चेंज हो सकती है, CO2 absorption fixation की प्रोसेस चेंज हो सकती है, लेकिन CO2 का यूटिलाइजेशन केवल और केवल सी थ्री साइकिल करेगा। इतनी बातें हम लोगों ने कर ली थी, है ना। So let's go to the today's lecture. क्या क्या टॉपिक आज करने वाले हैं बेटा, आज हम बात करेंगे कैम की। सो कैम क्या है, कैम है देखो हमने टाइम एंड स्पेस की बात की, तो यहाँ पे चेंज क्या हुआ, टाइमिंग। अब CO2 fixation की टाइमिंग चेंज हो गई, बात करेंगे डिटेल में। और क्या फैक्टर्स हैं बेटा जो photosynthesis को अफेक्ट करेंगे और इसका सिग्निफिकेंस क्या है। Before I go really into the CAM, कुछ डिफरेंसेस देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है बेटा तुम्हारे नीट के हिसाब से, राइट। ये because this chapter is not is going to figure out in the CET examination, तो तुम्हारे होम एग्जामिनेशन में और नीट में इसका बहुत बड़ा रोल होने वाला है। सो, पहले हम देख लेते हैं कि सी थ्री और सी फोर में डिफरेंसेस क्या है। बहुत सारे डिफरेंसेस तुमको पता है, जैसे पहले कर लेते हैं, मान लो ये सी थ्री प्लांट है, पहले इसको डिस्क्राइब कर लेते हैं। तो क्या होगा, यहाँ पे केवल मीजोफिल में, mesophyll, mesophylls are, mesophyll is involve in photosynthesis, right. मतलब दोनों लाइट और डार्क रिएक्शन दोनों मेसोफिल सेल्स में होगा, ठीक है। दूसरा, यहाँ पे फोटो रेस्पिरेशन होगा अगर कंडीशन चेंज हुई तो। दूसरा, हाई CO2 concentration चाहिए इसको। तीसरा कि इस ये वाटर को लूज ज्यादा करेगा, वाटर लॉस। और चौथा जो कंपनसेशन पॉइंट है, मतलब a temperature at which rate of photosynthesis becomes equal to respiration, मतलब जितना photosynthesis हो रही है उतना ही रेस्पिरेशन हो रहा है, मतलब नेट गेन जीरो हो रहा है, मतलब जो भी आ, ऑक्सीजन बन रहा है वो यूटिलाइज हो रहा है, जितना भी प्रोडक्ट बन रहा है वो सारा यूटिलाइज हो रहा है। तो इन पॉइंट्स पे हम देख लेते हैं। तो photosynthesis कहाँ पे हो रहा है? मीजोफिल में। क्रायोजेनोटॉमी एब्सेंट है। आरयूबीपी प्राइमरी CO2 acceptor है। यहाँ पे क्या कहाँ पे हो रहा है? ये दोनों इन्वॉल्व है, मीजोफिल और बंडल शीथ। दूसरी चीज की क्रायोजेनोटॉमी इसके अंदर होती है। अब CO2 का एक्सेप्टर कौन है? C3 plant में ऑलरेडी एक्सप्लेन यूज आरयूबीपी। यहाँ पे कौन है? पेपे फास्फोइनॉल पाइरुवेट है बेटा। पहला प्रोडक्ट यहाँ पे बनेगा वो तीन कार्बन का होगा, यहाँ पे चार कार्बन का होगा, नाम क्या है? ऑक्जेलो एसीटेट। क्लोरोप्लास्ट एक ही टाइप का है, उसका नाम है ग्रैनल। यहाँ पे दो टाइप के हैं, एक में ग्रेना है, दूसरे में ग्रेना नहीं है। सो ग्रैनल और ए ग्रैनल। ग्रैनल कहाँ पे है? मीजोफिल में। अग्रैनल कहाँ पे है? बंडल शीथ में, क्योंकि बंडल शीथ लाइट रिएक्शन नहीं कर रहा है, है ना। Photo respiration loss is very high, यहाँ पे एब्सेंट है, ठीक है। Next point is high CO2 compensation point. CO2 का कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा चाहिए, 25 to 100 ml, it should be actually ml per litre, right. यहाँ पे बहुत लो है, अगर CO2 कम भी है ना तो photosynthesis हो जाएगी। ऑप्टिमम टेम्परेचर है 25 डिग्री सेंटीग्रेड, उसके ऊपर अगर गया तो फोटो रेस्पिरेशन शुरू होगा। इनका कितना है बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, 35 टू 45 डिग्री सेंटीग्रेड। इस पे ये बड़े आराम से काम करें क्योंकि ट्रॉपिकल रीजन के लिए ही बने हैं, जहां पे यूजुअली टेम्परेचर इस रेंज में होता है। देन फोटोसिंथेटिकली लेस एफिशिएंट, अगर सी थ्री की बात करो हाई टेम्परेचर पे तो सी थ्री की एफिशिएंसी कम है, ठीक है। कहाँ मिलेगा? राइस में, वीट में, बीन में, मोस्ट ऑफ द प्लांट में, लेकिन ये ज्यादा एफिशिएंट है। लेकिन तुम्हें पता है कि ये एफिशिएंसी फ्री नहीं आ रही है, एक्स्ट्रा ट्वेल्व एटीपी हम खर्च कर रहे हैं। इसके लिए देखो तुमको कितना लगेगा, you require you know eighteen ATP और ट्वेल्व एनएडीपीएच। इसमें कितना लगेगा? तीस लगेंगे तुम्हारे एटीपी और खर्च और बा, बारह एनएडीपीएच। तो ये तुम्हें ध्यान में रखना है, है ना। तो ये पॉइंट्स हम लोगों ने डिस्कस किए। क्रायोजेनोटॉमी है नहीं है, तो इतनी चीजें इसमें होती है। सी फोर में क्या होता है बेटा, और आरयूबीपी प्राइमरी एक्सेप्टर है। सी फोर में क्या देखा तुम लोगों ने?
कि मीजोफिल के अलावा और कौन कौन है, मीजोफिल एंड बंडल शीथ दोनों है। लाइट रिएक्शन मीजोफिल में होगा, सी थ्री चलेगा बंडल शीथ में। फोटो रिस्पिरेशन नहीं है, no photo respiration. High C O two concentration लगेगा, लेस लगता है, वाटर लॉस लेस है, कंपनसेशन पॉइंट भी कम है, ठीक है। एक्सेप्टर कौन है बेटा, यहाँ पे पेप है। इसका मेन एंजाइम कौन है, रुबिस्को है। इसका कौन है बेटा, पेपकेज है जो सी ओ टू को ले रहा है, है ना। और ये सी फोर सी थ्री क्यों है, these are the important points that you have to keep in the mind. Okay, let's go to the next point. कुछ और फीचर्स को एक बार हम देख लेते हैं, clear cut in a different way. तो फोटो रेस्पिरेशन सी थ्री में होता है, इसमें नहीं होता है। सी ओ टू का जो कंपनसेशन पॉइंट है वो है 2200 माइक्रोलीटर, राइट, पर लीटर। ये बहुत कम है, ये बहुत सिग्निफिकेंट पॉइंट है। टेम्परेचर 20 से 25 के बीच में, यहाँ पे 30 टू 45। रुबिस्को है, दोनों में है, है ना, ठीक है। पेप के जिसमें नहीं है, सी थ्री में, इसमें है, ठीक है। डिक्लाइनिंग क्वांटम यील्ड, डिक्लाइनिंग यहाँ पे स्टडी है, लगातार बना रहता है। ट्रांसपिरेशन रेशियो, ये मैं बात कर रहा था कि इसका बहुत ज्यादा, इसका कम है, मतलब वाटर लॉसेस सी थ्री में ज्यादा होते हैं compare to the C four. Light saturation देखो फोर्टी टू फाइव हंड्रेड लगेगा तुमको micromole photon per metre square per second, यहाँ पे सेचुरेट होता ही नहीं है। क्यों नहीं होता है? क्योंकि सी ओ टू हमेशा अंदर जाती रहती है एक स्टेडी स्टेट में। तो ये थोड़ा डिफरेंट पॉइंट था बट इंपॉर्टेंट था। अब आते हैं कैम प्लांट के बारे में। अब कैम के बारे में, कैम का पूरा नाम होता है बेटा क्रैसुलेशियन एसिड मेटाबॉलिज्म। अब यहाँ पे देखो बेटा चेंजेस क्या हुई है। मैंने बोला था कि स्पेस एक पूरा एनाटॉमिकल चेंजेस हो गए थे सी फोर में। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे केवल टाइम चेंज हो रहा है। यहाँ पे चेंजेस कहाँ पे हो रहे हैं, स्पेस में नहीं, changes happen in time only, ठीक। नो क्रांज एनाटॉमी, कोई चेंज एनाटॉमी में नहीं है।
ठीक है। अब इसके अंदर C four and C three both operative. कैसे भाई? टाइम की बात तो हम कर रहे हैं, टाइम का मतलब क्या हो रहा है यहाँ पे? If you look at this time, so time का मतलब क्या हो रहा है? टाइम का मतलब हो रहा है कि देखो सी टू कब लेंगे, तो यहाँ पे बहुत स्मार्ट है ये, stomata open, stomata open during night, केवल नाइट में ओपन होता है। मतलब सी ओ टू को कब लेगा? रात में लेगा। उसके दो फायदे हैं, पहला फायदा सी ओ टू तो ले ही रहा है, दूसरा फायदा ये है कि ये डेजर्ट में मिलते हैं तो वाटर लॉस भी प्रिवेंट हो रहा है, क्योंकि usually nights are very cooler in the desert places. तो सी ओ टू जब लेगा, स्टोमेटा ओपन होगा तो वाटर लॉसेस भी कम होंगे रात में, तो ये अच्छा कंजर्वेटर है वाटर का। अब इसके पास क्रैंज एनाटॉमी नहीं है तो सी फोर कैसे रन करेगा, राइट? तो बहुत सिंपल सी बात ये है कि ये सेम एनाटॉमी में काम करता है, है ना। तो स्टोमेटा ओपन हुआ, रात में सी ओ टू को लिया, सी ओ टू को फिक्स करने के लिए ये सी फोर मैकेनिज्म को यूज करेगा और सी ओ टू को कन्वर्ट कर देगा, पेप लेगा उसको, मैलिक एसिड बनेगा या मैलेट बनेगा, वो मैलेट जाएगा वैक्यूल में स्टोर हो जाएगा रात के टाइम पे, ठीक है, उसको बोलते हैं एसिडिफिकेशन। और दिन के टाइम एसिडिफिकेशन कब होगा बेटा? ये रात में होगा, इन नाइट, ठीक है। एसिडिफिकेशन में क्या होता है? PEP phosphoenol pyruvate reacting with the CO two बना रहा है ऑक्जेलो एसीटेट, और oxaloacetate is getting converted into the malic acid और मैलेट में, और ये मैलेट कहाँ जा रहा है? वैक्यूल में, वैक्यूल में जाके स्टोर हो जाएगा। ये होगी बात पूरी प्रोसेस रात में। दिन में क्या होगा? डी एसिडिफिकेशन, डी का मतलब रिमूवल होता है। अब क्या होगा दिन में क्या होगा? मैलेट जो आएगा, मैलेट बाहर निकलेगा, मैलेट कन्वर्ट हो जाएगा पायरुवेट में और सी ओ टू बाहर निकल जाएगी, और ये सी ओ टू को यूटिलाइज कर लेगा कौन? सी थ्री साइकिल, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं डी एसिडिफिकेशन। डी एसिडिफिकेशन कब होगा? ड्यूरिंग डे टाइम, है ना मजेदार बात।
अब उसका फायदा क्या होगा बेटा, देखो अगर तुमको सी आ, फोटो रेस्पिरेशन करना है तो रुबिस्को एक्सपोज होना चाहिए, जो कि जरूरत नहीं है, क्योंकि photo respiration is not a kind of process we want, क्योंकि उससे फोटोसिंथेटिक एफिशिएंसी के लॉसेस होते हैं। ठीक है, थोड़े बहुत और, अ, प्रॉब्लम है, will talk about it, क्योंकि मैंने बोला था अगर फोटो रेस्पिरेशन नहीं होगा तो चांसेस ये होते हैं बेटा कि क्लोरोफिल मॉलिक्यूल का फोटो ऑक्सीडेशन हो जाए। बट यहाँ पे क्या फायदा क्या है इसका, फायदा ये है कि स्टोमेटा ये ओपन करेंगे रात में, ठीक। दो तीन चीजें इसमें बड़े इंपॉर्टेंट है। पहला, स्टोमेटा ओपन्स ड्यूरिंग नाइट, पहला फायदा ये है, ठीक है। अब क्या होगा, रात में जब CO2 लेगा ये तो रुबिस्को को तीन चीजें नहीं मिल रही हैं, लाइट इंटेंसिटी नहीं मिल रही है, फिर क्या नहीं मिल रहा है बेटा, रुबिस्को इज नॉट एक्सपोज। रात में खोलने से क्या होगा, रुबिस्को एक्सपोज नहीं है, is not exposed, same anatomical structure में है लेकिन एक्सपोज नहीं है रात की वजह से, है ना, क्योंकि रात में तीन चीजें नहीं मिल रही हैं, लाइट इंटेंसिटी बिल्कुल नहीं है, लाइट इंटेंसिटी का चक्कर ही नहीं है क्योंकि रात है, है ना। दूसरा टेम्परेचर, टेम्परेचर भी यूजुअली कम ही रहता है रात में, कूलर नाइट्स होती हैं क्योंकि डेजर्ट प्लांट है। तीसरी चीज जो हो रही है यहाँ पे पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्सीजन, तो ये भी कम रहने वाला है, तो इसकी वजह से क्या होगा, rubisco will not do the photo respiration, photo respiration नहीं होगा, है ना। तो इन्होंने बचा लिया इसको, क्लियर है ये बात। और ये एक एक्चुअली इसका नाम कैम क्यों पड़ा, कैम इसलिए पड़ा कि इट वाज फाउंड, पहले ये क्रेसुलेशी एक फैमिली होती थी, ये प्लांट फैमिली है बेटा, इसमें पहले ढूंढा गया, बाद में पता लगा कि बहुत सारी फैमिलीज में होता है, तो धीरे धीरे वो फैमिलीज में आया। और ये कहाँ पे मिलता है, usually in the succulent plant. Succulent plant का जिसकी लीफ थिक होती है, सकुलेंट प्लांट्स में मिलता है। और यूजुअली ये ड्राई रीजन में या फिर डेजर्ट में मिलते हैं, रेगिस्तान में मिलते हैं बेटा ऐसे प्लांट्स। तो क्रैसुलेशन और एसिड मेटाबॉलिज्म मैंने तुमको बताया कि इसके टाइम पे दो चीजें होती है, एक होता है एसिडिफिकेशन जो होगा रात में, एसिडिफिकेशन का मतलब क्या हुआ, मैलेट का फॉर्मेशन, ये रात में होगा। और दिन के टाइम पे क्या होगा, डी एसिडिफिकेशन, मतलब मैलेट का कन्वर्जन हो गया पायरुवेट में, ठीक है।
तो उससे क्या होगा बेटा, CO2 release हो गया, ये डे में हुआ। अब CO2 release हो गया, अब उनके पास पूरी मैकेनिज्म है, क्योंकि दिन हुआ तो वो लाइट रिएक्शन कर पा रहे हैं। तो लाइट रिएक्शन जब यूज किया उन्होंने तो CO2 जो निकला इस प्रोसेस में, इसमें क्या होगा बेटा, CO2 बाहर आएगा और CO2 को यूटिलाइज हम कर देंगे किसमें, C3 cycle में उसका यूज हो जाएगा। तो कैम प्लांट बहुत ज्यादा स्मार्ट है, उन्होंने टाइम चेंज किया है, स्पेस चेंज नहीं किया है, उन्होंने एनाटॉमिकल चेंज नहीं किया है। अब इंपॉर्टेंट चीज और क्या है बेटा, तो इनके पास दोनों एंजाइम है, पेपकेज है, ये क्या होगा, ये जो प्राइमरी एक्सेप्टर है वो सेम रहेगा, प्राइमरी एक्सेप्टर ऑफ CO2 वो कौन होगा बेटा, वो होगा फास्फोइनॉल पायरुवेट, जैसे C4 में होता है, ये होगा फास्फोइनॉल पायरुवेट, पेप बोलते हैं। एंजाइम कौन होगा, ये एंजाइम है, ठीक है, ये रा-, पूरा रिएक्शन रात में हो रहा है, ठीक है। रात में क्या हुआ, पेप ने CO2 को लिया और यहाँ पे एंजाइम कौन था, पेप कार्बोक्सिलेज या फिर पेपकेज, दोनों एक ही चीज है, ठीक है। पेप कार्बोक्सिलेज या पेपकेज दोनों में से कुछ भी नाम ले सकते हो। तो ये कन्वर्ट किसमें हो गया, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, और ये 4 कार्बन का कंपाउंड है, मतलब ये भी C4 जैसा है। फिर ये कन्वर्ट हो गया मैलिक एसिड या मैलेट में, ठीक है, या तुम मैलिक एसिड लिख सकते हो। अब ये मैलिक एसिड कहाँ चला गया, मैलिक एसिड वैक्यूल में जाके स्टोर हो गया। तो उससे क्या होगा बेटा, इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, मैलेट को स्टोर करना, ये प्रोसेस है एसिडिफिकेशन की, अभी मैंने एक्सप्लेन किया है, है ना। अब क्या होगा, डे के टाइम पे क्या होगा, डे टाइम में रिडक्शन पोटेंशियल जो है वो तैयार है अपना, is ready. कैसे, due to light reaction, light reaction हुआ है और तुम्हारा रिडक्शन पावर तैयार है। कौन कौन है बेटा, एटीपी और एनएडीपीएच, है ना, ठीक है, एनएडीपीएच और एटीपी तैयार हैं। अब ये क्या करेंगे, दिन के टाइम पे क्या होगा, सो मैलेट बाहर आएगा आउट ऑफ वैक्यूल और ये कन्वर्ट हो जाएगा पायरुवेट में, जैसे तुम लोगों ने सी फोर साइकिल में देखा, और सी ओ टू में। अब ये पायरुवेट फिर से कन्वर्ट हो जाएगा पेप में। तुमको पता है कि एटीपी एएमपी में कन्वर्ट होगा, मतलब दो फास्फेट ग्रुप चाहिए इसको, पीआई, है ना। तो मतलब यहाँ पे भी जो एटीपी का यूटिलाइजेशन है वो सी फोर के इक्वल है। अब ये सी ओ टू को यूज करेगा कौन, सी थ्री साइकिल। लेकिन ये सारी प्रोसेस जो हो रही है बेटा ये मीजोफिल में हो रही है, बस रात और दिन का फर्क है। मीजोफिल सेल्स आर इन्वॉल्व, ठीक है। और यहाँ पे no bundle sheath, no bundle sheaths are involve, कोई बंडल शीथ वगैरह you, no bundle sheath cells are involve at all. तो ये देखो दोनों के बीच की कड़ी है, है ना। मतलब अगर तुमसे पूछा जाए कि सबसे पहले कौन आएगा तो तुम्हारा सिंपल आंसर होगा कि सी थ्री इवोल्यूशन में। फिर कौन आया, दोनों के बीच की कड़ी कौन है बेटा, वो है कैम प्लांट, तो कैम्प आया होगा। फिर सबसे लास्ट में कौन आया, सी फोर। सो सबसे पहले सी थ्री, फिर कैम, फिर लास्ट में सबसे नया कौन है, वो है सी फोर। अब यहाँ तुम्हें एक चीज और समझनी पड़ेगी जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक प्लांट है बेटा, उसका नाम है आइस प्लांट। आइस प्लांट में ना सी थ्री और कैम दोनों ऑपरेट होता है। टेम्परेचर अगर ज्यादा है तो कैम में वो जाएगा, अगर टेम्परेचर कम है तो सी थ्री। मतलब एक ऐसा प्लांट तुम्हें मिल चुका है जिसमें सी थ्री और कैम दोनों चल रहे हैं, है ना, अल्टरनेटिवली। बाकी जितने कैम प्लांट तुम्हें मिले वो सारे कैम प्लांट में केवल कैम कैम चल रहा है और सी थ्री चल रही है। लेकिन आ, आइस प्लांट में क्या होगा कि जब टेम्परेचर कम होगा तो केवल सी थ्री ऑपरेट करेगी और टेम्परेचर ज्यादा होगा तो कैम और सी थ्री दोनों ऑपरेट करेगी। मैंने तुमको बताया कि कोई भी ऐसा photosynthesis का तरीका नहीं है जिसमें सी थ्री इन्वॉल्व ना हो। So that you have to keep in the mind. इतनी बात तुम्हें समझ में आ गई, ठीक है। इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, this process we call it as deacidification. De का मतलब होता है रिमूवल, मतलब एसिड, एसिड का रिमूवल हो रहा है, इसका मतलब होता है removal of acid. De word लगा दो मतलब उसका मतलब होता है removal, removal of acid. Acid यहाँ पे कौन था, एसिड वाज मैलेट।
ठीक है, क्लियर है, ये कॉन्सेप्ट तुम्हारा क्लियर हो गया। लेट्स गो इन थोड़ी जासूसी करते हैं, what exactly your book is saying. तो ये क्रेसुलेशन एसिड मेटाबॉलिज्म है बेटा, एज आई एक्सप्लेन्ड यू, ठीक है। और ये कहाँ मिलता है? डेजर्ट प्लांट में, सकुलेंट प्लांट में मिलता है। सकुलेंट प्लांट का मतलब क्या होता है? जिसकी लीफ थिक होती है, सकुलेंट प्लांट, जैसे ब्रायोफिलम है, है ना, पानफुटी, उसकी लीफ देखोगे तो थिक होगी, तो सकुलेंट है, मतलब उसमें कुछ मटेरियल भरा होता है, ठीक है। पहली बारी ये इसको रिपोर्ट किया गया था फैमिली क्रैसुलेसी में, इसलिए इसका नाम क्रैसुलेशन एसिड मेटाबॉलिज्म पड़ गया। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे स्टोमेटा जो है ये स्कोटो एक्टिव है। Stomata is scoto active. Scoto active का मतलब क्या होता है कि ये रात में ओपन होते हैं। Those stomata which opens in the night, ठीक है, ये इसको हम बोलते हैं स्कोटो एक्टिव स्टोमेटा। ये तुम्हें ध्यान में रखना है। जो स्टोमेटा रात में खुलते हैं उनको हम क्या बोलते हैं बेटा? स्कोटो एक्टिव, ठीक है। तो ये बात हम लोगों ने कर ली। सो CO2 का फिक्सेशन कब होता है? CO2 का फिक्सेशन रात में होता है, ठीक है। क्यों होता है रात में? दो रीजन से। पहला, इसको फोटो रेस्पिरेशन नहीं करवाना है। दूसरा ये कि रात के टाइम पे अगर वो स्टोमेटा ओपन होगा तो वाटर लॉसेस बहुत कम होंगे। That you have to keep in the mind, okay. So ये वाटर कंजर्वेटर बहुत ही अच्छा है, सबसे अच्छा वाटर कंजर्वेटर है। अगर नंबर वन पे रखोगे तो कैम सबसे अच्छा वाटर कंजर्वेटर है, उसके बाद सी फोर है, और सबसे खराब जो वाटर को कंजर्व करता है वो सी थ्री। अब वो इसलिए कि क्लाइमेटिक कंडीशन वैसी है, यूजुअली सी थ्री जहां पे मिलता है वहां पे टेम्परेचर कम होना चाहिए, लेकिन विद द टाइम वो स्प्रेड हुआ दूसरे एरियाज में भी, ठीक है। तो रात को सी ओ टू फिक्स हो गई बेटा, ठीक है, और बाद में सी थ्री चलेगी। तो यहाँ पे एंजाइम कौन इन्वॉल्व है? दोनों इन्वॉल्व है। पेप क्या करेगा? पेप कार्बोक्सिलेस, ये रात में सी ओ टू को फिक्स कर देगा, दिन में उसका यूटिलाइजेशन रुबिस्को कर लेगा, है ना। यहाँ पे सारी चीजें कहाँ पे हो रही है? केवल और केवल मीजोफिल में हो रही है। क्रायोजेनेटोमी नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और मैलिक एसिड और मैलेट का फॉर्मेशन रात में होता है, इसलिए इसको हम बोलते हैं एसिडिफिकेशन। और फेज वन, अब मैलेट स्टोर कहाँ पे होता है? मैंने पहले ही बताया तुमको, वैक्यूल्स में, ठीक है। रात में, दिन में ये मैलेट बाहर आएगा और CO2 को निकालेगा, ठीक है। और सी थ्री पाथवे दिन में कैरी आए, कैरी आउट होगा सेम सेल। कौन सी सेल में होगा बेटा? वही mesophyll, there is no other cell, mesophyll cells. That is the one thing that you have to keep in the mind, right? Clear है? तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं डी एसिडिफिकेशन और फेज टू, ठीक है। एग्जाम्पल्स क्या है बेटा? कैलेंचो है, अपुंसिया है, एलोवेरा है और बहुत सारे हैं, जैसे ब्रायोफिलम है, पानफुटी, कैक्टस है, ठीक है, और बहुत सारे मैंग्रोव प्लांट्स हैं, वो भी ये प्रोसेस को कैरी आउट करते हैं। सो दो फैमिली कैक्टेसी और क्रेसुलेसी दोनों में ये मिलता है, ठीक है। तो ये बीच का रास्ता है, तो यहाँ पे जो, आ, रिएक्शंस होते हैं वो दोनों के बीच के होते हैं। फिक्सेशन प्रोसेस है सी फोर जैसा और यूटिलाइजेशन प्रोसेस है सी थ्री जैसा। सी फोर कैसा है? ये बिल्कुल सिमिलर है फिक्सेशन ऑफ सी ओ टू, ये बिल्कुल सी फोर जैसा है। यूटिलाइजेशन कैसा है? बिल्कुल सी थ्री जैसा है, है ना। But you have to keep one thing in the mind that there is no Kranz anatomy. Here you won't find any kind of Kranz anatomy. So no Kranz anatomy, ये नहीं मिलेगी, that you have to keep in the mind. Okay, so ये अलग तरह की एक, अ, अरेंजमेंट है, नेचर ने किया हुआ है, जो सी फोर और सी थ्री के बीच का है। तो सबसे पुराना प्लांट सी थ्री, उसके बाद कैम, और सबसे नया है वो है सी फोर। ऐसा इवोल्यूशन है। We can write in that way as well. So सबसे पहले सी थ्री आया इवोल्यूशन में, फिर कौन आया? कैम, फिर सबसे नया कौन है? C four. This is how the evolution goes. क्या क्यों गया? I told you, right? ठीक है। तो एनाटॉमिकल चेंजेस बेटा बहुत आसान नहीं होते हैं, क्योंकि बहुत सारे चेंजेस करने पड़ते हैं, अ, डीएनए स्ट्रक्चर में, तब जाके वो एनाटॉमिकल चेंजेस, वो डिफरेंशिएशन होता है। It's not going to be that easy.
तो ये साइकिल है, यहाँ पे तुम ध्यान से अगर देखो तो दो पार्ट में दिखाया हुआ है, if you can see it properly. तो दिन का टाइम है, ये दिन का टाइम है, तो दिन के टाइम पे स्टोमेटा क्लोज हो गया। हम स्टार्ट करते हैं रा-, रात के टाइम से। ये नाइट है, स्टोमेटा ओपन है, CO2 अंदर गया, CO2 convert हो गया बाइकार्बोनेट के फॉर्म में। याद रखना C4 and कैम ये दोनों accept CO2 in the form of bicarbonate. ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, है ना। अब यहाँ पे पेप है, पेप ने लिया इसको, एंजाइम कौन सा है, पेप कार्बोक्सिलेज है, ठीक है, और एसिड बन गया, ऑक्जेलो एसिटेट बन गया बेटा, ठीक है, और ऑक्जेलो एसिटेट कन्वर्ट हो गया, ये सी फोर एसिड है और ओ ए ए, और वो कन्वर्ट हो गया है मैलेट में, और ये मैलेट पहुँच गया है कहाँ पे, वैक्यूल में। इस प्रोसेस को क्या बोलोगे, this process is called as acidification, ठीक है। ये प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, एसिडिफिकेशन। चाहो तो तुम डायग्राम जब बनाओगे तो तुम ऐसे लिख सकते हो, ठीक है। अब सी फोर कहाँ पे गया, सी फोर आया बाहर, ठीक है। कौन था सी फोर, मैलेट था, इसका डीकार्बोक्सिलेशन हुआ, अब ये पायरुवेट में कन्वर्ट हो गया। अब ये कार्बन डाइऑक्साइड एंटर हो गया कैल्विन बेंसन साइकिल में, जहाँ पे रुबिस्को इसको फिक्स करेगा और स्टार्च बनाएगा, ठीक है। तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, यहाँ पे जो डीकार्बोक्सिलेशन हुआ इसको हम डी एसिडिफिकेशन भी बोलते हैं, डी एसिडिफिकेशन, ठीक है, क्योंकि एसिड अभी नहीं रहा तो ये डी एसिडिफिकेशन होगा दिन के टाइम में और एसिडिफिकेशन होगा रात के टाइम पे। ये पूरी कहानी है बेटा कैम की, ठीक है। एक अच्छा डायग्राम देख लो। अब यहाँ पे देखो दो अलग-अलग एनाटॉमी नहीं है, राइट। अब यहाँ पे क्या हो रहा है बेटा, ये वाली जो कंडीशन है यहाँ पे स्टोमेटा ओपन हो रहा है, स्कोटो एक्टिव है, ये स्टोमेटा ओपन, ठीक है। CO2 अंदर आ गया, CO2 अंदर आया कौन से फॉर्म में, बाइकार्बोनेट के फॉर्म में, है ना। मैं एक बना के तुम्हें दिखाता हूँ, ठीक है। I will make it one for you.
सेम है, अलग अलग अब कंपार्टमेंट मत समझना। ये दिन का है और ये रात का है, ठीक है। अब दिन में क्या होगा बेटा, स्टोमेटा ओपन होगा, CO2 अंदर आई, यहाँ पे अपना पेप है, पेप ने लिया और किस फॉर्म में आई बेटा, बाइकार्बोनेट के फॉर्म में। यहाँ पे पेप कार्बोक्सिलेज या फिर पेपकेज, पेपकेज और पेप कार्बोक्सिलेज सेम है। ये बन गया ऑक्जेलो एसीटेट, ये कन्वर्ट हो गया बेटा मैलेट के फॉर्म में, है ना। अब यहाँ पे एक वैक्यूल बना लेते हैं, ये वैक्यूल है। अब ये मैलेट चला गया वैक्यूल के अंदर, ये तुम्हारा क्या है, this is your vacuole. और ये डब्बा कौन सा है, ये मीजोफिल सेल का है, ये मीजोफिल सेल है, ठीक है। तो ये वैक्यूल में मैलेट हो गया और ये प्रोसेस को हम बोलेंगे, इस प्रोसेस को हम बोलेंगे एसिडिफिकेशन। हो गया रात के टाइम पे, बस कहानी खत्म, है ना, क्योंकि इसमें बहुत एनर्जी नहीं लगनी है। अब क्या होगा, अब यहाँ पे तुम ध्यान से देखो, ये मैलेट इसके अंदर बैठा था, ये मैलेट था, वैक्यूल के अंदर था। अब मैलेट बाहर जाएगा और मैलेट कन्वर्ट हो जाएगा पायरुवेट में, और यहाँ से CO2 बाहर निकलेगी। अब CO2 को यूटिलाइज करेंगे हम C3 cycle में, ठीक है। अब इस प्रोसेस को, ये वाले प्रोसेस को हम बोलेंगे डी एसिडिफिकेशन, ठीक है। अब ये C3 cycle sugar और स्टार्च बना देगी, ठीक। तो ये तुम्हें ऐसे समझना है। And this is CAM cycle for you. तो इन्होंने क्या किया, ये बीच का रास्ता इन्होंने ढूंढा जिससे दोनों काम हो गए। दोनों काम कौन कौन से बेटा, फोटो रेस्पिरेशन से भी बचा लिया, एनाटॉमिकल चेंज भी नहीं करने पड़े और काम भी हो गया। रात को CO2 को फिक्स कर रहे हैं, दिन में उसका यूटिलाइजेशन कर रहे हैं, कहानी खत्म। कोई एनाटॉमिकल चेंज की जरूरत नहीं पड़ी इनको।
ठीक है, अब आ जाते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, what are the factors affecting the photosynthesis. ठीक है, so what are the factors. देखो दो, तो कोई भी फैक्टर की बात करोगे ना तो वो दो कैटेगरी में आएँगे बेटा, एक होगा इंटरनल फैक्टर और दूसरा होगा एक्सटर्नल फैक्टर। इंटरनल फैक्टर का मतलब क्या है, जो प्लांट की इंटरनल एनाटॉमी है, जो प्लांट की इंटरनल जेनेटिक्स है, जो प्लांट का इंटरनल हार्मोन्स है, वो सारी कहानी जो प्लांट के अंदर है वो फैक्टर इंटरनल फैक्टर्स हो गए। क्या क्या बेटा, जैसे लीव्स के नंबर कितने हैं, लीव्स की साइज क्या है, प्लांट की एज क्या है, लीफ का ओरिएंटेशन क्या है, मतलब दो तरह का ओरिएंटेशन तुम्हें पता है, डॉर्सीवेंट्रल और आइसोबाइलेटरल। ओरिएंटेशन का मतलब ये दो तरह का, डॉर्सीवेंट्रल तुम्हें पता है डाइकॉट में मिलता है और आइसोबाइलेटरल मोनोकॉट में मिलता है। ठीक है, सरफेस में पता है एडेक्सियल और अबैक्सियल, है ना। ठीक है, और उसके अंदर जो मेजोफिल सेल्स हैं वो, और उनके अंदर जो क्लोरोप्लास्ट है, ठीक, और अंदर का जो CO2 concentration है, जितना ये CO2 अंदर ले रहे हैं, और क्लोरोफिल की क्वांटिटी कितनी है, ये सारे factors put together they are the internal factor. फिर से मैं बता दूँ, इंटरनल फैक्टर का मतलब क्या है कि उसके अंदर में एनाटॉमी क्या है, उसकी जेनेटिक्स क्या है, उसकी मॉर्फोलॉजी क्या है, है ना, कि लीफ का ओरिएंटेशन कैसा है, लीफ के नंबर कैसे हैं, लीफ का सरफेस एरिया कितना बड़ा है, है ना, लीफ के अंदर क्लोरोप्लास्ट कितने हैं मेसोफिल के अंदर, और उनके अंदर क्लोरोफिल की क्वांटिटी कितनी है, क्योंकि ये सारे फैक्टर डिटरमिन करेंगे कि रेट ऑफ photosynthesis क्या होना है। एक्सटर्नल फैक्टर की बात कर लेते हैं, ठीक है, जो प्लांट के हाथ में नहीं है। सनलाइट, कितनी लाइट आएगी प्लांट कुछ नहीं कर सकता। टेम्परेचर बाहर का क्या रहना है वो प्लांट बहुत कुछ नहीं कर सकता उसमें। CO2 का कंसंट्रेशन बाहर क्या है ये नहीं कर सकता। वाटर कितना है ये नहीं कर सकता, है ना। सो, हर एक प्लांट का ये जो इंटरनल फैक्टर उसकी जेनेटिक्स तय करती है, उसका जेनेटिक सेटअप है वो डिसाइड करता है कि भाई ये चीजें कैसी होंगी, है ना। लेकिन एक्सटर्नल फैक्टर में प्लांट का कोई रोल नहीं होता है कि बाहर उसको लाइट, बाहर बारिश का मौसम है या फिर सनलाइट बहुत ज्यादा है या फिर विंटर है, इंटेंसिटी कितनी है, कितनी देर के लिए लाइट आ रही है, उसकी क्वालिटी और क्वांटिटी कैसी है, that plant can not determine. जो जिस काम को प्लांट नहीं कर सकता उसको एक्सटर्नल फैक्टर्स बोलेंगे। जो प्लांट के हाथ में है वो उसका, उसकी इंटरनल फैक्टर्स में आएगा। क्लियर है बेटा ये सारी बातें? आगे बढ़े। अब एक साइंटिस्ट हुए, उनका नाम था ब्लैकमैन। उन्होंने एक लॉ दिया, लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर। तो उन्होंने लिमिटिंग फैक्टर का कॉन्सेप्ट तुम्हें शायद पता भी होगा अगर तुमने केमिस्ट्री पढ़ी होगी तो, बट फिर भी मैं बता देता हूँ कि इसमें ऐसा फैक्टर जो कंट्रोल कर रहा है, कोई भी हो सकता है, it could be light, it could be you know the temperature, it could be the CO2 concentration, कोई भी फैक्टर हो सकता है, वो एक लिमिटिंग फैक्टर जैसा काम करेगा। ठीक है, तो it is not the one factor which is deciding the rate of photosynthesis, there will be several factors वो डिसाइड करते हैं। ठीक है, और जिस भी फैक्टर की मिनिमल वैल्यू या उससे क्लोज में है, ठीक है, वो photosynthesis को अफेक्ट करेगा। इसी को बोलते हैं law of limiting factor. If a biochemical process is affected by more than one factor, एक से ज्यादा फैक्टर क्या-क्या photosynthesis को अफेक्ट कर सकता है तुम्हारे हिसाब से? एक्सटर्नल फैक्टर की मैं बात कर रहा हूं। photosynthesis को अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स क्या-क्या हो सकते हैं? पहला देखो लाइट हो सकता है। लाइट की बेटा क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों, मैं ड्यूरेशन की बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है। देन CO2 कंसंट्रेशन कितना है बाहर, देन टेम्परेचर कितना है, ठीक। ये तीन फैक्टर सबसे इंपॉर्टेंट है in order to make it you know happen. ठीक है, is it clear to all of you? अब ये फैक्टर कोई कम ज्यादा हो सकता है, जो मिनिमम वैल्यू के पास जा रहा है वो इसको लिमिट कर देगा, photosynthesis को आगे नहीं बढ़ने देगा। That was the concept given by the Blackman. So its rate is determined by the factor nearest to its minimal value. जो फैक्टर, इन तीनों में से कोई भी फैक्टर जिसकी वैल्यू कम है, फिर से या, रख, याद रखो कि जिसकी वैल्यू कम है, अगर तुम यहां पे देखो any one of them which is minimum और close to it, minimum value के पास में है, will determine Rate of photosynthesis, एकदम सिंपल सादे शब्दों में, है ना। जैसे एक मैं एग्जांपल देता हूं तुम्हें जो तुम बहुत आसानी से समझ सकते हो। Suppose you are going for a picnic, तुम्ही सगळे चालला आहेत पिकनिकसाठी, ओके, आणि the motto is that you know everybody should come. So मान लो किसी कोई दूर रहता है या फिर कोई रीजन हो सकता है कि जिसकी वजह से उसको लेट हो गया, लेकिन duty is to take everyone for the picnic. तो मान लो एक बंदा एक सबसे पहले आ गया, टाइमिंग सेवन ओ क्लॉक थी, मान लो सिक्स ओ क्लॉक आके बैठा हुआ है, लेकिन एक बंदा है जिसको किसी रीजन से लेट हो गया, वो सवा सात साढ़े सात बजे आया, तो क्या होगा कि पिकनिक स्टार्ट कब होगी, साढ़े सात बजे से। तो लिमिटिंग फैक्टर कौन हो गया, वो बंदा जो लेट आया, क्योंकि तुम्हारी ड्यूटी है कि सबको लेके जाना है, तो you are half an hour, uh, delayed from your proper schedule. ये बात समझ में आ गई होगी। इसको हम बोलते हैं रेट डिटर्मिनिंग स्टेप या फिर rate determining factor. And on the given day इनमें से कोई भी एक हो सकता है। मान लो ऐसा दिन है जहां पे टेम्परेचर कम है तो वो लिमिटिंग फैक्टर हो गया। ऐसा दिन है जहां पे लाइट कम है, क्लाउडी वेदर है, तो वो हो गया। ऐसा दिन usually CO2 is the one जिसका कॉन्सेंट्रेशन वेरी नहीं करता है, राइट, वो कांस्टेंट है। तो यूजुअली वेरिएशन इन दोनों में ज्यादा होती है, टेम्परेचर और light intensity. That is what the Blackman said. ठीक है, क्लियर हो गया बेटा? ठीक, जैसे यहाँ पे एक एग्जांपल है कि plant with green leaf optimal light और CO2 मिला, लेकिन टेम्परेचर कम है, तो क्या होगा कि वो अपना उसका ऑप्टिमम टेम्परेचर नहीं हुआ है, तो वो photosynthesis ठीक से कैरी आउट नहीं कर पाएगा। मतलब ये सब ऑप्टिमम होने चाहिए। ऑप्टिमम मतलब जितनी रिक्वायरमेंट है, जहां पे वो बेस्ट करते हैं वो होना चाहिए, है ना। अब पहले आ जाते हैं लाइट। तो यहाँ पे usually light quality, light intensity and duration of exposure to the light, ठीक है, कितनी देर के लिए मिल रही है, ये भी एक important factor to certain extent हो सकता है। मैंने बोला ड्यूरेशन यूजुअली वो बड़ा फैक्टर नहीं होता है, क्यों, I will talk about it, ठीक है। So there is a linear relationship between incident light और CO2 fixation. अगर तुम ये ग्राफ देखो तो ये ग्राफ है बेटा, Rate of photosynthesis versus light intensity, ठीक है। तो क्या हुआ, स्टार्टिंग में अगर लाइट इंटेंसिटी बढ़ रही है तो ये देखो तुम्हारा रेट ऑफ photosynthesis भी बढ़ रहा है, है ना। लेकिन इस पॉइंट पे आने के बाद मान लो let's this point is D, तो यहाँ पे अगर इसके बाद तुम लाइट इंटेंसिटी बढ़ाओगे भी ना तो क्या होगा कि रेट ऑफ photosynthesis आगे नहीं बढ़ेगी, क्योंकि लाइट की जितनी रिक्वायरमेंट थी वो पूरी हो चुकी है, ठीक है। At higher light intensity, at higher light intensity rate does not further increase because other factor become limiting, क्योंकि तुमने लाइट तो पूरी दे दी, अब बाकी खेल किसका है, टेम्परेचर और CO2 का है, वो बराबर है तो है, नहीं तो फिर प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाएगी। और यूजुअली लाइट का saturation occurs at the 10% of the full sunlight, बस 10% की इसको जरूरत है, ठीक है। Except plant in shady area में अगर प्लांट मिल रहे हैं या फिर फॉरेस्ट में जहां पे light is rarely a limiting factor in nature, मैंने बोला, ठीक है। High increase in incident light breaks down the chlorophyll, it decreases the photosynthesis. अगर लाइट इंटेंसिटी बहुत ज्यादा हो गई तो क्लोरोफिल का फोटो ऑक्सीडेशन हो जाएगा, जिससे रेट ऑफ photosynthesis कम हो जाएगा, ठीक है। अब आते हैं कार्बन डाइऑक्साइड पे। तो को आज का जो कंसंट्रेशन है अराउंड 340 ppm है, ठीक है। अगर तुम इसको परसेंटेज में चेंज करना चाहोगे तो 0.03 टू 0.04% के बीच में है, है ना, ठीक है। और, uh, major limiting factor for photosynthesis, CO2 concentration is very low in the atmosphere, ठीक है। लेकिन इंक्रीज अप टू 0.05% अगर हो गया, that will cause increase in CO2 fixation rate. Beyond this level it becomes damaging over the longer period. So 0.05% के ऊपर अगर CO2 गया तो प्रॉब्लम हो जाएगी, लेकिन अगर वो बढ़ा तो तुमको पता है कि ग्लोबल वार्मिंग भी बढ़ जाएगी। ग्लोबल वार्मिंग बढ़ेगी तो क्या होगा बेटा, क्लाइमेटिक चेंज हो जाएंगे और इंसेक्ट्स की पॉपुलेशन बढ़ जाएगी, आइस कैप्स मेल्ट होने शुरू हो जाएंगे, तो वो भी एक लिमिटिंग फैक्टर बाद में हो सकता है कि क्लाइमेट ही चेंज हो गया बेटा, लेकिन वो इस रिगार्ड में हम बात नहीं करेंगे यहाँ पे, ठीक है। यूजुअली क्या होता है कि अगर लो लाइट कंडीशन है तो C3 and C4 plants do not respond to the high CO2 concentration, ठीक है। At high light intensity they show increase in the rate of photosynthesis, क्योंकि दोनों का सेचुरेशन पॉइंट है, C4 का कम है, C3 का ज्यादा है। C3 plant अगर देखोगे ऑन एन एवरेज इसका 450 माइक्रोलीटर, शुड बी माइक्रोलीटर, पर लीटर है, ठीक है। तो दस current availability of the CO2 level is limiting. अगर तुम ग्राफ देखो तो यहाँ तक देखो कि बढ़ रहा था, उसके बाद अगर तुम देखोगे ये पॉइंट के बाद अगर तुम CO2 का कंसंट्रेशन बढ़ाते जाओगे तो रेट ऑफ photosynthesis नहीं बढ़ेगा, क्योंकि दूसरे फैक्टर लिमिटिंग हो जाएँगे। क्लियर है? अगर हायर CO2 concentration है तो C3 plant show increase photosynthesis and higher productivity, right? But this fact is used for the some greenhouse crops, specially जो कंट्रोल कंडीशन में तुम ग्रो कराते हो। टेम्परेचर, टेम्परेचर भी एक बड़ा रोल प्ले करने वाला है, क्योंकि डार्क रिएक्शन एक एंजाइमेटिक है जिसको, अ, सी थ्री के लिए मैंने बताया था 20 टू 25 डिग्री सेंटीग्रेड और, अ, सी फोर के लिए 35 टू 45 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर इंपॉर्टेंट है, राइट। जैसे इसके लिए कितना है 25 डिग्री सेंटीग्रेड लेट से, और इसके लिए बेटा 35 टू 45, यहाँ पे ये अपनी सबसे अच्छी photosynthesis करेगा, ठीक है। So depend also it you know depends कि ट्रॉपिकल है कि सब ट्रॉपिकल है कि टेम्परेट रीजन में है ये। सो ऑप्टिमम टेम्परेचर जैसे अगर तुम ध्यान से देखोगे तो मैक्सिमम 25 से 30 के बीच में होगा, लेकिन कुछ प्लांट में it can go up to 55 degree centigrade, like opuntia जो डेजर्ट में मिलते हैं, ठीक है। तो एक फैक्टर अगर पूरा मिल रहा है तो दूसरे factor might play a role in as a limiting factor, ठीक है। और लास्ट में वाटर, क्योंकि water is must for the photosynthesis, क्योंकि वाटर की स्प्लिटिंग होने से ही ऑक्सीजन बनती है। So that is a very very important factor. अगर वाटर स्ट्रेस है तो स्टोमेटा क्लोज हो जाएँगे। क्यों हो जाएँगे? क्योंकि एब्सिसिक एसिड ज्यादा बन जाएगा और स्टोमेटा क्लोज हो जाएगा, क्योंकि उससे ज्यादा अगर किया तो विल्टिंग हो जाएगी और प्लांट जो है मर सकता है, ठीक है। तो वाटर स्ट्रेस, वाटर कम है तो photosynthesis स्लो डाउन हो जाएगी, वाटर ज्यादा है, बहुत ज्यादा है तो भी प्रॉब्लम होगी, ठीक है। तो वाटर की क्वांटिटी भी मिनिमम, अ, ऑप्टिमम होनी चाहिए, है ना, ठीक है। अब आ जाते हैं इंटरनल फैक्टर में। इंटरनल फैक्टर में इंपॉर्टेंट क्या है कि लीफ का सरफेस एरिया कितना है, क्लोरोफिल की क्वांटिटी कितनी है, उनका ओरिएंटेशन कितना है और उनका सेटअप कैसा है, ठीक। अगर वो सब कुछ ठीक है तो rate of photosynthesis is going to play a very very important role और अच्छे से हो जाएगा। तो वी ऑलरेडी हैव डिस्कस, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी बेटा स्लोएस्ट फैक्टर।
Significance, the last point of this, uh, chapter is significance क्या है बेटा? तो तुम सबको पता है कि प्लांट्स आर प्रोड्यूसर। हमें आज जो कुछ मिल रहा है, every single drop of the energy that we get, we get it from the plant, क्योंकि प्लांट के पास ही वो एबिलिटी है जो सनलाइट से एनर्जी को लेके they convert into the biochemical energy and that goes you know through the food chain to every single individual. Plant नहीं तो हम नहीं है, ठीक। प्लांट हमें ऑक्सीजन भी देते हैं और ऑक्सीजन कैसे बनता है तुम्हें पता है। So photosynthesis is must for the two reason, एक एनर्जी प्रोडक्शन के लिए, दूसरा ऑक्सीजन को प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जैसे ऑक्सीजन और एनर्जी, केमिकल एनर्जी और बायोकेमिकल एनर्जी। सो दो चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, O2 और बायोकेमिकल एनर्जी। क्यों बेटा? क्योंकि plants are producers, plants are producers. Producer कौन होते हैं बेटा? जो सनलाइट को कैप्चर कर पाते हैं। तो ये these are the only which can capture the sunlight. उसके अलावा कुछ एल्गी है, कुछ बैक्टीरिया है, ऑलरेडी आई टोल्ड यू, ठीक है। उसके साथ में बहुत सारे जो अदर चीजें हैं हमें ये सोर्स देते हैं, किसके लिए? एनर्जी का, फॉसिल फ्यूल, कोल वगैरह, पेट्रोलियम प्रोडक्ट जो है, ठीक है, और जो नेचुरल गैसेस हैं बेटा, ये सारे भी प्लांट के, प्लांट से मिलती है। प्लांट एक बार फॉसिलाइज्ड हो गया, it just goes down into the rocks, ठीक है, बहुत हजारों सालों के बाद एक हाई प्रेशर पे वहां पे है, then it becomes the, uh, fossil fuel, जहां से तुम petroleum, coal, you know, natural gases, ये सारे निकाल सकते हो, ठीक है। So that's it about this. Let's have few questions on this topic. पहला, find out the region that creates an important difference between the C3 and C4 plant. एक रीजन क्या है जो डिफरेंस पैदा करता है C3 और C4 plant में? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो डिफरेंस क्या है बेटा? फोटो रेस्पिरेशन, है ना। C3 में फोटो रेस्पिरेशन होता है और C4 में नहीं होता है। Which of these is not an internal factor affecting the photosynthesis? Internal factor इसमें से कौन नहीं है? नॉट पे फोकस किया है। साइज है क्या? नहीं। एज है क्या? नहीं। नंबर है क्या? नहीं। फिर कौन है? पानी। पानी is the, water is the external factor.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा, which of these is not an external factor? कौन सा एक्सटर्नल फैक्टर नहीं है? ठीक है, सनलाइट है, ठीक, टेम्परेचर है, लाइफ का ओरिएंटेशन एक्सटर्नल फैक्टर है क्या? नहीं है, CO2 concentration है। तो तुम्हें नॉट को आंसर करना है, तो सही आंसर क्या होगा? लीफ का ओरिएंटेशन, ये इंटरनल फैक्टर है, है ना। लीफ कैसी हो सकती है, डॉर्सी वेंट्रल या फिर isobilateral. Which scientist gave the law of limiting factor? सबको पता है, ब्लैकमैन, है ना। At what percentage of the sun, uh, sunlight does light saturation occur? कितने परसेंट पे होता है? सबको पता है, 10% पे होता है, showed in the graph as well. अब यहाँ पे तुम्हें दिखाया कि अ पोर्शन, ठीक है, रेट ऑफ photosynthesis वर्सेस, मतलब ये जो पार्ट है ये है तुम्हारा रेट ऑफ photosynthesis. ऐसे क्वेश्चन मजे, मजेदार होते हैं सॉल्व करने में, अगर तुम्हें नहीं आता है तो तुम्हारे लिए डिफिकल्ट भी हो सकते हैं। और इधर इन्होंने क्या दिया हुआ, लाइट इंटेंसिटी, ये photosynthesis versus light intensity. So this legend shows the light intensity, ठीक है। और उन्होंने पॉइंट दिखाया हुआ है ए समवेयर here. अब पूछ क्या रहा है कि ये क्या होगा, तो तुमको स्टार्टिंग में पता है कि लाइट इंटेंसिटी अगर बढ़ा रहे हो, कलर में चेंज करता हूँ so that you can see it properly, तो यहाँ तक तो तुम देखोगे कि रेट ऑफ photosynthesis बढ़ रही है। उसके बाद अगर तुम लाइट इंटेंसिटी बढ़ाते चले गए तो क्या होगा कि रेट ऑफ photosynthesis नहीं बढ़ेगा। क्यों नहीं बढ़ेगा? दूसरे फैक्टर लिमिटिंग फैक्टर हो गए। तो क्या दिखा रहा है A, A is showing the increase in light intensity, है ना। लाइट इंटेंसिटी बढ़ रही है, अगर इधर से जाओगे लेफ्ट टू राइट तो इंटेंसिटी बढ़ रही है, that is what it is trying to show. Next, which of the following plant undergo CAM photosynthesis? तुमको पता है कैक्टस, ये दो जो हैं ये सी फोर है बेटा और ये सी थ्री है और ये कैम हो गया। Opuntia, cactus, they are the Opuntia मतलब नागफनी। Where is the malate stored in the CAM plant? कहाँ पे स्टोर होता है दोस्त? तुमको पता है, मैंने बताया वैक्यूल्स के अंदर होते हैं, है ना। How many molecule of the ATP and NADPH2 are used in synthesis of the one glucose molecule? अब देखो यहाँ पे सब में वेरी होगा, सी थ्री, सी फोर और कैम।
सी थ्री में कितना लगेगा बेटा एक ग्लूकोज बनाने के लिए, तो लगेगा तुम्हारा कितना, how many molecules of the ATP use in one glucose molecule, अब इन्होंने दिया नहीं है, तो तुमको 18 एटीपी और 12 एनएडीपीएच लगेगा किसके लिए, सी थ्री साइकिल के लिए। तो ये तो दिख नहीं रहा है, है ना। सी फोर और कैम में बराबर लगेगा कितना, 30 एटीपी प्लस 12 एनएडीपीएच टू। तो मुझे लगता है ये क्वेश्चन में इनको ऐड करना चाहिए सी फोर और कैम, ठीक है, जो नहीं है तो तुम अंदाजा लगा लिया तुमने, तो 30 एटीपी एंड 12 एनएडीपीएच टू, ये सेम रिक्वायरमेंट है बेटा कैम और, अ, सी फोर साइकिल की, ठीक है। क्यों? क्योंकि देखो पेप से अगर कन्वर्ट, अ, पायरुवेट को अगर कन्वर्ट करना है पेप में, फास्फोइनॉल पायरुवेट में, तो तुमको एटीपी कन्वर्ट होगा एएमपी में, और फिर से अगर एएमपी को जनरेट करना है एटीपी में तो दो एटीपी लगेंगे, है ना। तो हर एक प्रोसेस के लिए दो लगेंगे, एक CO2 के पीछे दो, so six CO2 is required to produce one glucose, है ना। तो सिक्स इंटू टू कितने हो गए, ट्वेल्व। सो एटीन में अगर तुम ट्वेल्व ऐड कर दोगे तो ये थर्टी आएगा। क्लियर है? So today we talk about the differences C three और सी फोर के बारे में। सी थ्री में मैंने बताया कि फोटो रेस्पिरेशन होता है, सी फोर में नहीं होता है। सी थ्री लो टेम्परेचर पे twenty two twenty five degree centigrade में सबसे अच्छा रिजल्ट देता है, ये थर्टी फाइव टू फोर्टी फाइव में देता है। अब यहाँ पे अगर तुम, आ, सी ओ टू का कंसंट्रेशन देखो तो सी थ्री के लिए ज़्यादा लगता है, सी टू, आ, सी फोर के लिए कम लगता है। यहाँ पे एंजाइम केवल रुबिस्को सी थ्री में, यहाँ पे रुबिस्को प्लस पेपकेज है, मेन फिक्सर जो है बेटा वो पेपकेज है, है ना। वैसे ही सी कैम की बात की तो कैम में दोनों है, क्रेंज एनाटॉमी छोड़ के वो सी फोर और सी थ्री का प्रॉपर मिक्सचर है। फिर हम लोगों ने फैक्टर्स की बात की तो उसमें इंटरनल फैक्टर्स, लीफ की साइज क्या है, ओरिएंटेशन क्या है, क्लोरोफिल कितना उसके अंदर, क्लोरोप्लास्ट कितना उसके अंदर है, है ना, साथ में उसके नंबर कितने हैं, वो सारे फैक्टर डिसाइड करते हैं photosynthesis का जो इंटरनल जो जेनेटिक सेटअप है प्लांट का। एक्सटर्नल में क्या हो गया, वाटर, लाइट, CO2 concentration, है ना, और साथ में टेम्परेचर। सो ये फैक्टर्स और लॉ ऑफ लिमिटिंग फैक्टर में बोला कि एक फैक्टर अगर ऑप्टिमम है तो दूसरा फैक्टर उसके लिए लिमिटिंग बन जाता है, है ना। अब लाइट इंटेंसिटी की बात करो तो, अ, टेन परसेंट पे ही वो सेचुरेशन हो जाता है। अगर कार्बन डाइऑक्साइड की बात करो तो सेचुरेशन के लिए अराउंड पॉइंट जीरो फाइव परसेंट चाहिए, ठीक है।
तीसरा फैक्टर जो आता है वो वाटर का, वाटर ज्यादा है तो प्रॉब्लम है, वाटर कम है तो प्रॉब्लम है, तो वाटर ऑप्टिमम कंडीशन में होना चाहिए। Okay, so that's is you know what we have discuss. अब तुम्हें क्या करना है बेटा, ये चैप्टर तो खत्म हो गया, एक समरी लूंगा मैं सारे कॉन्सेप्ट्स और फैक्ट्स और साइकिल्स के, ये सारी चीजें तुम्हें रिवाइज करनी है। फिर होमवर्क क्या होगा, इस पे जितने भी तुमको एमसीक्यूज मिलते हैं, पीवाईक्यूज मिलते हैं जो NEET एग्जामिनेशन के, डीपीपी सॉल्व करते हो घर पे, और साथ में जो तुम्हारे बुक के पीछे लॉन्ग शॉर्ट वेरी शॉर्ट या फिर बॉक्सेस वाले क्वेश्चंस हैं उनको अच्छे से सॉल्व करो, ठीक है। सो टिल देन मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then have a good time, enjoy yourself, और जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। पहले मैं इसकी समरी लूंगा, बाद में नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करूंगा। Till then have a good time, bye bye.